लोकसवाद दो हदार चौबिस की तैयारियां मजलिस इत्यादल मुस्लमीन पूरी तेजी से कर रही है हमने अपनी रिपोर्ड बना कर राष्टी अध्धज जनावसद वैसी साब को भेज दी है कहां से चुनाव लड़ेंगे कितनी सीट पे चुनाव लड़ेंगे किसको टिकट देंगे ये अंतिम फैसला राष्टी अध्धज जी खुद लेंगे उत्तर प्रदेश में अभी मजलिस इत्यादल मुस्लमीन की किसी से भी गड़बंधन पर कोई चर्चा नहीं हुए हमारी गड़बंधन के लिए किसी से कोई बात नहीं चल लगी है उत्तर प्रदेश में हमारे दर्वाजे सभी दलों के लिए खुले हैं भारती इंता पार्टी को छोड़कर बीजेपी को छोड़कर हम किसी से भी गड़बंधन करने को तयार हैं समाज़ादी पार्टी कांग्रेस पार्टी बहुजन समाज़ पार्टी मैं समझता हूं कि मूदी को हराने के लिए एक बहतरीन और ताकदवर कंडिनेट को उनके सामने खड़ा करना होगा बहुजन समाज़ पार्टी की राष्टी अध्यच बहन कुमारी मायावती जी दलितों में एक अलग छाप रखती है देश का और उत्तरप्रदेश का दलित उनको महबत करता है उनको चाहता है महन कुमारी मायावती जी का विजन और एडियलोजी बहुत किलियर है बहन कुमारी मायावती जी बेहतरीन मुकमंत्री साबित हुई थी और मैं समझता हूँ कि अगर उनको प्रधान मंत्री का दावेदार घोशित करके चुनाओ लड़ा जाता है तो वो भविश्य में बेहतरीन प्रधान मंत्री भी साबित होंगी क्योंकि उन्हीं ने पिछले कारकाल में मुखमंतरी में साबित किया है कि वो बेहतरीन मुखमंतरी थी मजलिसे त्यादलों मुसलमीन और हम सब बैन-कुमारी मायवती जी का बहुत सम्मान करते हैं वो सम्मानित नेता हैं देश की और उनको वो दलिद भी हैं उनको प्रधान मंत्री का दावेदार घुशित करना चाहिए, इसमें किसी भी तरह से कोई देरी नहीं करना चाहिए, हम उनके साथ हैं, अगर उनको प्रधान मंत्री बनाया जाता है, उनके दावेदारी पेश की जाती है, तो यह देश के लिए भी बेतर होगा, अलप संक्यक के लिए बेतर होगा दरितों के लिए बेतर होगा और पिछणों के लिए भी बेतर होगा